शतरंज में वजीर और जिंदगी में जमीर अगर मर जाए तो समझो खेल खत्म। जिंदगी की परीक्षा भी कितनी वफादार है कि इसका पेपर कभी लीक नहीं होता। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और मासिक राशिफल दिसंबर 2022 के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड धनु राशि के लिए है और यह राशिफल आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। हर मासिक राशिफल के विशेष एपिसोड में बहुत सारे सेक्टर्स पर विश्लेषण करते हैं और इस बार भी सबसे पहले आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट पर, फिर आपके परिवार के सुख, शिक्षा और संतान सुख, आपका स्वास्थ्य और आपके शत्रु या विरोधी और आपका गृह सुख, दाम्पत्य सुख और साथ ही साथ उन लोगों की भी बात करेंगे जिनकी कोई विशेष फ्रेंडशिप चल रही है या वो लोग जो रिलेशनशिप में, और फिर विशेष रूप से विश्लेषण करेंगे आपके जॉब, प्रोफेशन, कैरियर या बिजनेस का। और अंत में मैं बतलाऊंगा आपको इस राशिफल के वो उपाय जिससे इस राशिफल को और ज़्यादा अपने लिए लाभदायक बनाया जा सकता है, उपयोगी बनाया जा सकता है। अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस एपिसोड के अंत तक पहुंचना पड़ेगा। तो आइए अब आरंभ करते हैं मासिक राशिफल दिसंबर 2022 आप धनु राशि के लिए। और सबसे पहले बतला रहा हूं आपकी इनकम और इन्वेस्टमेंट के बारे में। जहां तक गेन, प्रॉफिट, इनकम, लाभ का प्रश्न है, राशि से इलेवेंथ हाउस से लाभ भाव से विचार किया जाता है। लाभ भाव के अधिपति शुक्र हैं जो कि आपकी राशि से बारहवें भाव में एक्सपेंसेस भाव में विराजमान है और इस भाव पर शनि और राहु की दृष्टि है और इस भाव में केतु विराजमान है। तो ऐसी स्थिति में आप एक से ज़्यादा कामों में हाथ डालेंगे, एक से ज़्यादा कामों में इन्वॉल्व हो जाएंगे और उससे गेन भी कमाएंगे, अर्थात एक से ज़्यादा रिसोर्सेज से आपको गेन होना तय है। एक्सपेंसेज आपको इस समय काल में ज़्यादा करने पड़ेंगे, स्पेशली जो फर्स्ट वीक ऑफ जो दिसंबर है उसमें कोई न कोई ऐसी चीज़ खरीद सकते हैं जो आप लंबे समय से सिर्फ और सिर्फ सोच ही रहे थे कि आपको अपने घर के लिए, मान लीजिए कोई टीवी हो सकता है, वॉशिंग मशीन हो सकती है, फ्रिज हो सकता है, या ऐसी कोई न कोई ऐसा गैजेट हो सकता है जो आप बहुत समय से अपने लिए या अपने घर के लिए सोच रहे थे। आपको स्टार्टिंग इस माह की स्टार्टिंग में वो एक्सपेंसेस करना हो सकता है, वो एक्सपेंसेस हो सकते हैं या वो एक्सपेंसेस करने पड़ सकते हैं। लेकिन इनकम के मामले में भी अनएक्सपेक्टेड गेन आपको निरंतर होता रहेगा, अतः जितनी इनकम होगी उसके आसपास खर्चे भी होंगे, लेकिन जो आपने नहीं सोचा है उतना शानदार गेन भी आपको दिसंबर 2022 में होना तय है। आप में से जो लोग जॉब करते हैं वो जॉब में भी कंफर्टेबल सिचुएशन में काम करेंगे, अर्थात आपको कोई ना कोई ढंग से एक्स्ट्रा इनकम हो ही जाएगी, चाहे वो जॉब वर्क के रूप में हो, चाहे आप ओवर टाइम के रूप में हो, या आपको अपनी स्किल को और कहीं ना कहीं यूज़ करने का प्रयास करने से सफलता मिलेगी।
जो लोग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए तो स्थितियां बहुत शानदार है। अतः जो टेक्निकल प्रोफेशनल्स हैं, जो लोग प्रोजेक्ट बनाते हैं या जो लोग सुपरवाइजर्स हैं, जो आर्किटेक्चर हैं या मशीनरी डिजाइनर करते हैं, उन लोगों के लिए स्थितियां बहुत शानदार है। आपका कामकाज भी आगे बढ़ेगा, आपको गेन और सक्सेस भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिलेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए extra ordinary speed, extra ordinary gain और एक साथ में बहुत से कामों में इन्वॉल्व होकर के उसमें से लाभ कमाना, उसमें से कोई न कोई ढंग से गेन कमाना, ये आपको जो दिसंबर 2022 में नसीब होगा। अर्थात आपकी स्थितियां और ज़्यादा मजबूत है। सेक्टर्स की बात करें, फील्ड की बात करें तो जो लोग फैशन एंड कॉस्मेटिक्स से संबंधित कामकाज करते हैं, जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में कामकाज करते हैं, या फिर वो लोग जो जो स्पेशली टीवी या फिल्म लाइन से संबंधित है, फैशन एंड कॉस्मेटिक्स से संबंधित है, शो बिजनेस से संबंधित है, event and entertainment, media, electronics, gems and jewellery, artificial jewellery, handicraft, antique, इससे संबंधित काम करने वाले, चाहे आप वहाँ जॉब करते हैं या वो आप बिजनेस करते हैं, स्थितियाँ आपके लिए बहुत शानदार है। आपको दिसंबर 2022 में फॉरेन विजिट का मौका भी मिल सकता है या आप इनवाइट हो सकते हैं। जो लोग मेटल, मेडिसिन, केमिकल्स का काम करते हैं, ऑटोमोबाइल सेक्टर का काम करते हैं, स्पेयर पार्ट्स या फिर या any type of transport, service providing sector, logistics से संबंधित काम या स्क्रैप का काम करते हैं, फाउंड्री का काम करते हैं, फैब्रिकेशन का काम करते हैं, any type of manufacturing sector में आप लोगों के लिए स्थितियां बहुत शानदार है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस है, अनएक्सपेक्टेड गेन की स्थितियां आपके लिए बनी हुई है। साथ ही साथ जो लोग आईटी सेक्टर के लोग हैं, सॉफ्टवेयर के लोग हैं, एमएनसी के लोग हैं, या वो लोग जो अब्रॉड में रह करके काम करते हैं इन कंपनियों के लिए, या फिर अब्रॉड की कंपनियों में ही रह करके काम कर रहे हैं, उनके लिए भी स्थितियां बहुत शानदार बनी हुई है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस वाली स्थितियां हैं। और साथ ही साथ आप में से जो लोग जो लिकर या टैबेको इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए भी अपार संभावनाएं बनी हुई है। तो सब मिलाकर गेन के मामले में extra ordinary success, extra ordinary strength आपको मिलने वाली है और जो बकाया पैसा है वो भी आप इस समय काल में वसूल कर सकते हैं। आइए अब बात करें इन्वेस्टमेंट की। राशि से सेकंड हाउस से इन्वेस्टमेंट पर विचार किया जाता है। शनि की साढ़े साती का लास्ट फेज चल रहा है और अब तो सिर्फ कुछ दिन ही बाकी है आपको इस नेगेटिव जोन में से निकलने के लिए। 17 जनवरी 2023 शनि की साढ़े साती समाप्त हो जाएगी और आपकी लाइफ में बहुत तेजी से इंप्रूवमेंट, सक्सेस, अचीवमेंट, प्रोग्रेस ये सब कुछ नजर आएगी। और सिंपल वे में एक सेंटेंस काम करता है कि आप में से जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, मैंने स्प्रिंग की तरह उनको पकड़ रखा है, 17 जनवरी 2023 को वो स्प्रिंग रिलीज कर देंगे तो आप उस स्पीड से, उस स्ट्रेंथ में, उस तेजी से गेन को प्राप्त होंगे, सक्सेस को आगे बढ़ेंगे।
तो आज के टाइम में जितनी ऑब्स्टिकल्स है वो सब आपकी लाइफ से समाप्त होने वाली है, हवा होने वाली है। आप सिर्फ उस चीज़ का इंतजार कर सकते हैं। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, आप में से जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और स्पेशली कमोडिटी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, वो लोग स्टील में, सीमेंट में, क्रूड ऑयल में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जो लोग शेयर मार्केट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो कंसल्टेंसी की कंपनियों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। स्टील कंपनियों में, मेटल, मेडिसिन, केमिकल्स, इससे संबंधित कोई भी कंपनी आपको मिल जाए, स्पेस टेक्नोलॉजी से संबंधित कोई भी कंपनी मिल जाए, एविएशन से संबंधित कोई स्क्रिप्ट मिल जाए, उसमें इन्वेस्टमेंट करना शुभ रहेगा। आने वाला समय आपको इन स्क्रिप्ट में बहुत शानदार फायदा देने वाला है। आइए अब बात करें आपके परिवार के सुख की। राशि से फोर्थ हाउस से इसका विचार किया जाता है। तो दिसंबर 2022 में आपको परिवार के लोगों का सहयोग मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। तो साथ ही साथ आपके खुद के स्ट्रेंथ में, आपके पावर में, आपके अधिकारों में भी वृद्धि होगी, आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और आप परिवार के सुख शांति समृद्धि के लिए कुछ मेहनत भी करेंगे और एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस भी करेंगे, खर्च भी करेंगे। लेकिन फिर भी आपको कुछ विवादों का सामना करना ही पड़ेगा, क्योंकि शनि के साढ़े साती एंड नहीं हुई है। जब तक शनि के साढ़े साती है वहां तक आपको कुछ न कुछ, ठीक है, कोई भी मामले में लेग पुलिंग हो, आपको टारगेट बनाया जाएगा या आपको कहीं न कहीं बातों में उलझा करके अपमानित किया जा सकता है, टॉन्ट किया जा सकता है। उसको लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियस होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक ही परिवार में बहुत से लोग होते हैं और हर कोई आपसे सहमत हो ये ज़रूरी नहीं है। लेकिन पारिवारिक स्थिति में आपकी जो सिचुएशन है वो बहुत बलवान है, स्ट्रेंथ वाली है, इसलिए आपको चिंता नहीं करनी चाहिए। आइए अब बात करें शिक्षा की, संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से इसका विश्लेषण किया जाता है और इस भाव का अधिपति मंगल है, जो कि राशि से सिक्स्थ हाउस में बहुत बलवान स्थिति में है। राशि से सिक्स्थ हाउस में मंगल को कारक कहा जाता है, बहुत ज़्यादा शुभ फल देने वाला कहा जाता है। तो ऐसी स्थिति में राहु की स्थिति राशि से पंचम भाव में है। दिसंबर 2022 में जो भी स्टूडेंट हैं वो अपनी सारी टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे अपने आप को अपग्रेड करने के लिए। साम, दाम, दंड, भेद सब कुछ अपना लेंगे, कोई भी एग्जाम में, कोई भी इंटरव्यू में, कोई भी डिबेट में हिस्सा लेते समय। तो ऐसी स्थिति में ये सिचुएशन आपके लिए कॉन्फिडेंस वाली है कि आप अपने दिमाग का, अपने बुद्धि बल का, अपनी टेक्निक का यहाँ पर पूरा पूरा इस्तेमाल करेंगे और अपने आप को हर हालत में आगे बढ़ाने के लिए अपने आप को पुल आउट करेंगे, अपनी क्षमताओं का, अपनी संभावना का पूरा पूरा दोहन करेंगे। जितनी आप में ताकत है वो सारी ताकत आप यहाँ पर लगा देंगे। जो लोग इंजीनियरिंग से संबंधित कामकाज करते हैं वो इंजीनियरिंग चाहे सिविल इंजीनियरिंग हो सकती है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो सकती है, हार्डवेयर से संबंधित हो सकती है, डिफेंस से संबंधित कोई भी टेक्निक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, या आप डिफेंस में एग्जाम देने वाले हैं, डिफेंस में कोई न कोई ट्रेनिंग कर रहे हैं, अपने आप को अपग्रेड कर रहे हैं, उस स्थिति में भी, और एग्रीकल्चर से संबंधित, लॉ से संबंधित जो भी स्टूडेंट हैं उनके लिए यहाँ पर संभावनाएं बहुत ज़्यादा बलवान हैं। दिसंबर 2022 और, और सिर्फ दिसंबर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आगे भी बोल सकता हूं कि ये मंगल वहां पर तेरह बारह मार्च 2023 तक निरंतर आपको सपोर्ट करता रहेगा। तो आपको एक लंबे समय तक सपोर्ट मिलता रहेगा। तो कोई आप ट्रेनिंग करना चाहें, कोई डिप्लोमा करना चाहें, कोई छोटा सा कोर्स करना चाहें, तो भी आपके लिए समय बहुत बेटर है, आपको उसमें आगे बढ़ना चाहिए। इसके अलावा जो लोग आईटी सेक्टर, सॉफ्टवेयर, रिसर्च और या फिर स्पेस साइंस से संबंधित कोई भी कोर्स में है, उनके लिए स्थितियां बहुत बेटर है। यहाँ पर टेक्निकल स्टूडेंट्स ज़्यादा सपोर्ट पाएंगे, ज़्यादा कंफर्टेबल स्ट्रेंथ में रहेंगे या कंफर्टेबल जोन में रहेंगे। तो ऐसी स्थिति में जो लोग भी आईटी सेक्टर की स्टडीज़ कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर स्थितियाँ बहुत बेटर बनी हुई है। एक और सेक्टर है, वो है फाइनेंस का सेक्टर, या ये बोल सकते हैं बृहस्पति का सेक्टर। वो सिचुएशन में आप में से जो भी लोग मास्टर डिग्री फाइनेंस में कर रहे हैं, या आप में से जो लोग लिटरेचर में स्टडी कर रहे हैं, ग्रामर में स्टडी कर रहे हैं, स्ट्रेंथ स्पिरिचुअल साइंस में कोई स्टडीज़ कर रहे हैं, आपके लिए समय काल बहुत बेटर है। आपको सपोर्ट भी मिलेगा और आपकी स्ट्रेंथ में, आपके कॉन्फिडेंस में, आपकी कंसंट्रेशन में भी इंप्रूवमेंट आएगा। सब मिला करके स्टूडेंट के लिए दिसंबर 2022 बहुत ज़्यादा शानदार है, बहुत ज़्यादा सुखद है। आइए अब बात करें संतान सुख की। राशि से फिफ्थ हाउस से संतान सुख के बारे में विचार किया जाता है। तो यहाँ पर संतान अपने दिमाग का इस्तेमाल करेगी, अपने कैरियर में इंप्रूव करने के लिए, अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए भरसक प्रयास करेगी। और जो संतान फोर्स में है, डिफेंस में है, स्पोर्ट्स में, उनको यहाँ पर ज़्यादा सक्सेस मिलेगी, ज़्यादा उन्नति, प्रगति और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अचीवमेंट वाली स्थिति आ सकती है, कोई अवार्ड रिवार्ड वाली स्थिति आ सकती है। तो यहाँ पर सिचुएशन आपके लिए बहुत बेहतरीन बना हुआ है। संतान का सुख, संतान से वापस आपको सुख, एक होता है संतान का सुख, संतान पैदा हो जाती है, संतान का सुख हो गया। फिर एक होता है संतान से सुख, वापस वाइस वर्षा वाली स्थिति आती है, उसमें भी आपके लिए स्थितियां बहुत बेटर बनी हुई है। तो संतान सुख के मामले में आप भाग्यशाली रहेंगे। आइए अब बात करें आपके स्वास्थ्य की और आपके शत्रुओं की, विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस से रोग भाव से इसका विचार किया जाता है। तो दिसंबर 2022 में राशि से सिक्स्थ हाउस में मंगल विराजमान है। आपकी राशि का अधिपति बृहस्पति भी यहाँ पर सुरक्षित स्थिति में है। एक प्रकार से पंच महापुरुष में से एक योग यहाँ पर हंस योग का निर्माण कर रहे हैं। तो ऐसी स्थितियों में आपके लिए सिचुएशन बहुत ज़्यादा बेटर है, लेकिन फिर भी आप में से जो भी लोग जो एजेड हैं, वृद्ध हैं, उन लोगों को यूरिनरी इन्फेक्शन, प्रोस्टेट और, और या फिर ये बोल सकते हैं जो गाल ब्लैडर में स्टोन वाली वो तकलीफें आ सकती है। महिलाओं को गायनिक प्रॉब्लम हो सकती है या यूट्रस से संबंधित इन्फेक्शन सामने आ सकते हैं। आपको उसके ऊपर बहुत ज़्यादा केयर करना है, ध्यान देना है, सावधानी रखनी है। इसके अलावा जॉइंट पेन या थायराइड, हार्मोनल इम्बैलेंस, बहुत ज़्यादा एसिडिटी, ये समस्याएं भी आपको परेशान कर सकती है। कोई भी एज ग्रुप के हो सकते हैं।
तो ऐसी स्थिति में आप हेल्थ में काफ़ी ज़्यादा सेफ हैं, फिर भी इन दो सेक्टर्स की वजह से, इन दो सिचुएशन की वजह से आपको उन उन क्षेत्रों में, उन बीमारियों में बहुत ज़्यादा सावधान भी रहना है, अपनी केयर भी करनी है। आइए अब बात करें शत्रुओं की, विरोधियों की। राशि से सिक्स्थ हाउस के अधिपति शुक्र हैं, जो कि इस समय राशि से ट्वेल्थ हाउस में सूर्य के साथ में है, और वो सिचुएशन में आपको व्यर्थ के दोषारोपण हो सकते हैं। जो लोग कोई कोई रिलेशनशिप में है, प्रेम प्रसंगों में है, बहुत गहरी मित्रता में है, वो अपमानित हो सकते हैं या उनके ऊपर झूठे दोषारोपण भी लगाए जा सकते हैं। और या फिर अपने घर में, अपने ऑफिस में, जहाँ कहीं भी हो, ठीक, आप महिलाओं से, कन्याओं से बात करते समय बहुत ज़्यादा अच्छे ढंग से बात करें, भद्रता से बात करें। इसका मतलब है गलत शब्दों का या आपको गलत भाषा का इस्तेमाल नहीं करना है। सेकंड चीज़ है कि यहाँ पर आप दिसंबर माह में आपके साथ छीना झपटी हो सकती है, लूटपाट हो सकती है, अर्थात आपके ऊपर कोई उनको अटैक हो सकता है, मारपीट हो सकती है और यह लड़ाई झगड़ा हो सकता है। उसके ऊपर भी आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप वैल्यूएबल थिंग्स लेकर के निकलें तो रात को नहीं निकलें और अकेले नहीं निकलें। आइए अब बात करें आपके दाम्पत्य सुख की, गृहस्थ सुख की। राशि से सप्तम भाव से इसका विचार किया जाता है। तो दिसंबर 2022 में आपके दाम्पत्य सुख में, गृहस्थ सुख में एक ठंडी बहार बहेगी, अर्थात बहुत कुछ आपको स्मूथ नजर आएगा, बातचीत ज़्यादा होगी और जो घर का वातावरण है वो भी आपको हंसी खुशी वाला लगेगा। लेकिन हो सकता है कभी-कभी आपको आर्ग्यूमेंट का सामना करना पड़े या नोक-झोंक का सामना भी करना पड़ सकता है, कटुता का सामना भी करना पड़ सकता है। जब तक शनि की साढ़े खत्म नहीं होती है वहां तक आपको इन चीज़ों को नज़रअंदाज करना पड़ेगा, अवॉइड करना पड़ेगा, इग्नोर करना पड़ेगा। जो लोग अविवाहित हैं उनके विवाह की बातें चल सकती है, बातचीत बहुत ज़्यादा आगे तक बढ़ सकती है, अर्थात फाइनल स्टेज के आसपास की ये स्थितियां आपको नज़र आ सकती है। अपने जीवन साथी के साथ में बाहर जाने का या कोई उनको फंक्शन अटेंड करने का प्रोग्राम बना सकते हैं। वो शायद संभव है कि आपके शहर से दूर हो, आपके शहर के बाहर हो, तो आपको दिसंबर 2022 में आउटिंग का भी कोई उनको प्रोग्राम बन सकता है, तो घूमने फिरने का भी कोई उनको यहाँ पर प्रोग्राम संकेत नज़र आता है। आइए अब बात करें उन लोगों की जिनकी कोई न कोई गहरी मित्रता है या वो लोग जो रिलेशनशिप में राशि से फिफ्थ हाउस से प्रेम प्रसंगों का विचार किया जाता है, सप्तम भाव और शुक्र ये सब भी इन्वॉल्व रहते हैं इस चीज़ का विश्लेषण करने में। तो ऐसी स्थिति में दिसंबर 2022 में स्थितियां काफ़ी कुछ अच्छी है। आपकी बातचीत नेक्स्ट लेवल पर बढ़ेगी, आप एक्सपेंस करेंगे अपने पार्टनर पर या कोई न कोई प्रोग्राम बनाएंगे आसपास घूमने का, तो, तो सब मिला करके आपकी फ्रेंडशिप में एक हंसी खुशी वाला वातावरण या कंफर्टेबल जोन नज़र आएगी और आप एक दूसरे के साथ में और ज़्यादा कंफर्टेबल हो पाएंगे। अर्थात ये सिचुएशन आपकी फ्रेंडशिप के लिए बहुत ज़्यादा बेटर है।
आपकी बातचीत ज़्यादा होगी और जब बातचीत ज़्यादा होगी तो यहाँ पर एक दूसरे को समझने का मौका भी मिलेगा, लेकिन कोई भी चीज़ हाइड नहीं करनी, कोई चीज़ छुपानी नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करें आपके जॉब, प्रोफेशन, बिजनेस या करियर की, और इन सब के लिए राशि से टेंथ हाउस ही जिम्मेदार है, क्योंकि राशि से टेंथ हाउस को कर्म भाव या प्रोफेशन भाव कहा जाता है। इस भाव का अधिपति बुध है जो कि फर्स्ट हाउस में विराजमान है, आपकी राशि भाव में विराजमान है और इस भाव पर बृहस्पति की शुभ दृष्टि है। तो ऐसी स्थिति में या दिसंबर 2022 में जो लोग ट्रेडिंग वाले हैं, फाइनेंस वाले हैं, फाइनेंस से संबंधित लोग हैं, मार्केटिंग से संबंधित लोग हैं, इंश्योरेंस से संबंधित लोग हैं, म्यूजिक से संबंधित लोग हैं, वो ज़्यादा फायदे में रहेंगे, ज़्यादा कामकाज करेंगे, अपने आप को ज़्यादा स्प्रेड करेंगे। जो लोग जॉब में, वो जॉब में रहते हुए कंफर्टेबल रहेंगे, लेकिन उन लोगों को फालतू चीज़ों से, गॉसिप से या दूसरों की बुराई करने से या आपको ऑफिस में खाली टाइम बिताने से बचना पड़ेगा। जो लोग प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए स्थितियां एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस की है, अर्थात आप अपने हुनर, अपनी काबिलियत को, अपने नेम फेम को भी बढ़ाने में कामयाब रहेंगे, तो साथ ही साथ आप अपने आप को स्प्रेड भी कर पाएंगे, नए नए क्षेत्रों में नई नई पार्टियों से इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, कुछ बहुत बड़ा काम करने का आपको मौका मिल सकता है, बाहर जाने का मौका मिल सकता है। अतः सिर्फ शहर में नहीं, शहर से बाहर भी आपको प्रोजेक्ट मिल सकता है, काम मिल सकता है, क्लाइंट मिल सकते हैं। और जो लोग बिजनेस में हैं उनके लिए स्थितियां बहुत बेटर है। उनके लिए स्थितियां फाइनेंस में अपने आप को ग्रो करने की है, या जो आपका बिजनेस है उसमें और कुछ चीज़ें आप जोड़ सकते हैं, कुछ प्रोडक्ट जोड़ सकते हैं, कुछ फ्रेंचाइजी जोड़ सकते हैं, या अपने आपके जो काउंटर्स हैं आप उनकी संख्या बढ़ा सकते हैं, स्टाफ की संख्या बढ़ा सकते हैं, नई टेक्निक, नई टेक्नोलॉजी के साथ में, या हो सकता है कुछ न कुछ नई स्टाइल से काम करने का मौका आप ढूंढ सकते हैं। तो यहाँ पर स्थितियाँ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर है। और स्पेशली या दिसंबर 2022 में आप में से वो लोग जो एंकरिंग करते हैं, कोई न कोई चैनल में एंकर है, या वो लोग जो कोई न कोई प्रोग्राम को एंकरिंग करते रहते हैं, प्रोफेशनल्स हैं, म्यूजिक के क्षेत्र में स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं, या अपना यूट्यूब कोई न कोई चैनल चलाते हैं, ब्लॉगर्स हैं, या अपना न्यूज़पेपर मैगजीन निकालने वाले लोग हो सकते हैं, उनके लिए यहाँ पर स्थितियाँ बहुत बेटर है। जो लोग बिजनेस में हैं और ठीक उसमें भी जो लोग जो कागज़, कपड़ा, प्रिंटिंग, टेक्सटाइल और जो डाइंग प्रिंटिंग से संबंधित कामकाज करते हैं, मोबाइल फ़ोन और एसेसरीज का काम करते हैं, टेलीकॉम सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं, या वाईफाई इक्विपमेंट का काम करते हैं, इंस्टॉलेशन का काम करते हैं, इंटरनेट से संबंधित कोई न कोई कामकाज करने वाले लोग हो सकते हैं, कंपनियां हो सकती है, वो बहुत अच्छा काम करेंगी, उनकी स्ट्रेंथ और ज़्यादा बढ़ेगी या जो उनका टर्नओवर है वो और ज़्यादा बढ़ेगा, स्प्रेड होगा। फाइनेंस का काम करने वाले, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करने वाले या फिर गिरवी का काम करने वाले लोग, साथ एजुकेशन सेक्टर का काम करने वाले लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति में होंगे। उनका कामकाज भी बढ़ेगा, उनका वॉल्यूम भी बढ़ेगा और साथ ही साथ उनका रेशियो ऑफ जो गेन प्रॉफिट है वो भी यहाँ पर बढ़ेगा। बेकरी, कन्फेशनरी, यूटेंसिल से कामकाज करने वाले, राजनीतिक क्षेत्र के जो लोग हैं उनके लिए भी संभावनाएं बनी हुई है। ऐसी स्थिति में आपकी मेहनत रंग लाएगी और आपको इस समय कुछ बड़ा सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि 2023 आपके लिए बहुत शानदार होने वाला है। Extraordinary strength, extraordinary success, extraordinary speed की आप कल्पना कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आपको प्लानिंग अभी से बनानी चाहिए। आइए अब बात करें मासिक राशिफल दिसंबर 2022 के उपायों के बारे में। 17 जनवरी 2023 तक आपको शनि के उपाय करने की आवश्यकता पड़ेगी और सिंपल वे में शनि के उपाय का मतलब है नित्य शनि स्तोत्र का पाठ करना और आपको हर शनिवार को काले रंग की वस्तुओं का दान देना है और कोई न कोई ज़रूरतमंद व्यक्ति को दान देना है। और काले रंग की वस्तुओं में चाहे काला कपड़ा हो सकता है, काली छतरी हो सकती है, काला कंबल हो सकता है, काला जूता हो सकता है, लोहे का दान हो सकता है, उड़द की दाल हो सकती है, तिल हो सकता है, या तेल हो सकता है। इन सब चीज़ों में से जो भी अपनी सामर्थ्य, जो भी अपनी पॉकेट अलाउ करती है, वो दान आप दे सकते हैं। सेकंड, आपको उपाय करने की जरूरत पड़ेगी सूर्य की। सूर्य भाग्य के अधिपति होकर के ट्वेल्थ हाउस में है, तो 16 दिसंबर 2022 तक आपको सूर्य के दान या सूर्य के उपाय करने पड़ेंगे। सूर्य के उपाय में रोजाना सूर्य को अर्घ देना और साथ ही साथ हर रविवार को गेहूं और गुड़ का दान और ओम घृणी सूर्याय नमः या फिर गायत्री मंत्र का जाप आपके लिए सुखद रहेगा, आपके लिए बेटर रहेगा। आइए अब बात करें रत्नों की। संसार में कोई भी ऐसी वस्तु नहीं है जिसका उपयोग नहीं हो और फिर भी वो लंबे समय तक चलती चली आए, और उसमें से एक है वो है रत्न। दो सैकड़ों वर्षों से राजा महाराजाओं के काल से लगा करके वर्तमान समय तक भी लोग रत्न धारण करते हैं, क्योंकि रत्नों में स्ट्रेंथ है, रत्नों की वैल्यू है, रत्नों में उपयोगिता है और वो आपकी किस्मत बदल सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमेशा रत्न अपनी राशि या लग्न के अनुसार ध्यान करने पड़ते हैं, उन, उनके अनुसार धारण करने पड़ते हैं। तो आपको अपने शरीर के सुख के लिए और या फिर जीवन में सुख के लिए आपको जो धारण करना चाहिए पुखराज। उसके अलावा सेकंड चीज़ होती है कैरियर, संतान का सुख, अपना बुद्धि बल और डे टू डे की इनकम। तो उसके लिए रत्न होगा मूंगा अतः मंगल का रत्न। और फिर एक सिचुएशन होती है भाग्य की, भाग्य बलवान बनाने से भी बहुत सारे काम हो जाते हैं, तो उसके लिए माणिक्य धारण करना चाहिए। तो मूंगा, माणिक्य और पुखराज रत्न धारण करना ही भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहा जाएगा। हम जो भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट बनाते हैं उसमें बीसा यंत्र भी जोड़ देते हैं, जिससे वो और ज़्यादा उपयोगी बन जाता है। आप में से जो लोग अपनी राशि के लक्ष्मी योगों का, धन योगों का लाभ उठाना चाहते हैं, उन लोगों को अपनी राशि का अर्थात धनु राशि का लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट धारण करना चाहिए।
तो उस लॉकेट में चार रत्न होंगे जो कि आपकी राशि कुंडली में जो जो आपको फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं या वो योग जो धन योग बना सकते हैं, लक्ष्मी योग बना सकते हैं, उनको बल मिलेगा, उनकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, जिससे आपकी फाइनेंस की कामना पूरी होगी, आपकी नीड पूरी होगी। तो चाहे भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट हो या लक्ष्मी योग रत्न लॉकेट हो, उसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में, ऑफिस टाइम पर, तो आपको हमारे टीम मेंबर पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे। जो भी जानकारी चाहिए वो आपको मिलेगी और यदि आप चाहते हैं तो आपको घर बैठे मिल भी जाएगा। तो ये था मासिक राशि दिसंबर 2022। ये मैंने आपकी जन्म कुंडली में से एक चंद्रमा को आधार बना करके बतलाया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में भी इस राशिफल को जान सकते हैं और सटीकता से और एक्यूरेसी से। और जब जीवन में समस्याएं ज़्यादा हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना हो, तब अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूरी हो जाता है। और एक वर्ष में एक बार तो अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना ही चाहिए, ताकि आने वाले समय की आपको रूपरेखा मालूम चल जाए, आने वाले समय के बारे में आपको भान हो जाए कि यदि समय शुभ है तो आप कॉन्फिडेंस के साथ में रिस्क ले सकते हैं और यदि समय अशुभ है तो आप सेफ साइड में आकर के अपने नुकसान को रोक सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको जब भी कुंडली विश्लेषण की जिज्ञासा हो, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। आप चाहें तो घर बैठे भी टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से भी बातचीत कर सकते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान आप ढूंढ सकते हैं, अपनी जो जिज्ञासा है उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं, या जो भी आपकी आपकी बातें या जो आप कुछ जानना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, अपनी प्रॉब्लम को शेयर करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी टेलीफोनिक कंसल्टेंसी या फिर फेस टू फेस मिल सकते हैं जब भी आपके शहर के आसपास हमारा शेड्यूल होगा। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।